हे गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में और इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि अगर आपको IRCTC Rail Content के एप्लिकेशन में यहाँ पे जब आप यहाँ पे अपना पासवर्ड बगरा लिख रहे हैं यानि कि अपना पासवर्ड डालते हैं तब आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आते हैं यहाँ पे लिखा रहता है पासवर्ड should have alphabet and numbers only तो यहाँ पे इस तरीके से लिखा रहता है तो इस प्रॉब्लम को आप क्या से solve करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो जब भी आप अपना password create करते हैं तो आपको यहाँ पे पासवर्ड करते टाइम आपको एक बात का ध्यान यह रखना है यहाँ पे आपका जो password होता है उसको आपको यहाँ पे alphabet and numbers में आपको लिखना है तो जब आप password create करेंगे तो यहाँ पे आपको alphabet में लिखना है यानि कि एक letter बड़ा होना चाहिए और एक letter small होना चाहिए और यहाँ पे उसके साथ साथ ही आप यहाँ पे number enter कर लिजिए तो यहाँ पे मैं password create करके आपको दिखा देता हूँ कि आपको कैसे password create करना है तो यहाँ पे मैं notes में जाके यहाँ पे दोस्तो अपना new notes में जाता हूँ और यहाँ पे एक password create करके मैं आपको दिखाता हूँ तो यहाँ पे आपको जब भी password आप create करते हैं तो इस तरीके से जो है इस तरीके से alphabet में लिखे यहाँ पे small letter और capital letter में लिखे और guys यहाँ पे आपको जो है इस तरीके से लिखना है और बाद में आपको कोई भी letters यहाँ पे डाल देनी है suppose मैं इस तरीके से डाल देता हूँ तो इस तरीके से guys आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक password create कर लिया है और इसी को आपको अपने phone में जो है इस तरीके से आपको alphabet और number में password create करना है तो उसके बाद guys आपका जो password है वो असानी से बन जाएगा और आपको कोई भी problem नहीं आएगा तो guys अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो like कर लिजिए और हमारे channel को subscribe भी कर लिजिए